Welcome to PEERLESS updates. और आज हम equator और जिन कंट्री से equator पास करता है उन पे हम डिस्कस करेंगे और उन countries को हम बेस्ट और शॉर्टेस्ट Trick से याद करेंगे। First point, zero degree latitude. Zero degree latitude को ही equator कहते हैं। Second, it divides earth into two equal parts, यानी northern hemisphere and southern hemisphere. Third, biggest circle. इसको बिगेस्ट सर्किल इसलिए कहा जाता है क्योंकि अर्थ की शेप बीच में से सबसे ज़्यादा चौड़ी होती है अर्थ बीच में। Fourth, equal day and night, या पूरे साल दिन और रात बराबर रहते हैं, बारह घंटे का दिन बारह घंटे की रात लगभग। और सबसे छोटा दिन होता है वो बारह घंटे छः मिनट और सबसे बड़ा दिन होता है वो बारह घंटे आठ मिनट, यानी सबसे छोटे दिन और सबसे बड़े दिन के बीच में केवल दो मिनट का अंतर होता है। और डे लाइट स्लाइटली लॉन्गर होती है नाइट से because of refraction. Fifth, shortest, shortest sunrises and sunsets. इस लैटिट्यूड पे सनराइज और सनसेट सबसे छोटे होते हैं क्योंकि सन जिस पाथ में ट्रेवल करता है वो होरिजोन के नियरली परपेंडिकुलर होता है। And now we discuss the countries. और हमने सबसे छोटी Trick बनाई है अब तक की, शॉर्टेस्ट Trick और बेस्ट Trick. और इस Trick में सारे countries एक सीक्वेंस में है और ये वेस्ट टू ईस्ट है। और इसमें ईसीबी और जीसीसी ये दो क्लब हैं और ईसीबी से जीसीसी में एक प्लेयर ट्रांसफ़र हुआ। कौन ट्रांसफ़र हुआ? यूके का ये मिक्की ट्रांसफ़र हुआ। सो ईसीबी टू जीसीसी यूके मिक्की, ये इसकी Trick है। और ये ईसीबी ये तीन countries हैं। फर्स्ट थी ये साउथ अमेरिका की हैं और यहाँ से लेके ये यहाँ तक ये अफ्रीकन countries हैं और फिर ये दो एशियन countries हैं और एक ओशियाना की कंट्री है। अब हम इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ई से Ecuador, only country in the world named after a latitude. Second Colombia, third B से Brazil, फोर्थ टी ओ से ये देखिए Tom, Sao Tome and Principe, ये एक आइलैंड कंट्री है अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट पे। फिफ्थ जी से Gabon, then first सी से Republic of Congo, ये Republic of Congo. Second C से Democratic Republic of Congo. और ये, ये दोनों इनको मैंने Republic of Congo को वेस्टवर्ड इसलिए रखा है क्योंकि इसका जो फर्स्ट लेटर है ये डी है, इसका फर्स्ट लेटर है ये आर है और डी आर से पहले आता है अल्फ़ाबेट में, इसलिए इसको मैंने पहले रखा है। फिर यू से Uganda, के से Kenya, एस से सोमालिया, ये आपके अफ्रीकन countries पूरी होगी, सात अफ्रीकन countries थी। फिर ये दो एशियन countries हैं, मालदीव्स और इंडोनेशिया। एम आई से, एम से मालदीव्स, आई से इंडोनेशिया, और इंडोनेशिया में इसकी लेंथ सबसे ज़्यादा है। फिर ओशियाना का कंट्री है किरीबाती लास्ट में। और अब हम इनको मैप पे देखते हैं।
फर्स्ट कंट्री ये यहाँ मेंशन किया हुआ है, ये Equator है। सेकंड कंट्री Columbia है, थर्ड कंट्री Brazil है। ये तीनों साउथ अमेरिकन countries हैं। फिर अफ्रीकन countries आ गए आपके। ये जी से, ये सबसे पहले तो आइलैंड कंट्री है São Tomé and Príncipe, फिर ये Gabon का हिस्सा है, फिर ये वाला पार्ट है, ये Republic of Congo है, ये वाला है Democratic Republic of Congo है। ये Kenya आपको क्लियर दिख रहा है, सोमालिया भी दिख रहा है, फिर ये मालदीव्स आइलैंड्स आ गए आपके, फिर इंडोनेशिया यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी लेंथ इस पर सबसे ज़्यादा है, फिर ये ओशियाना कंट्री है किरिबाती यहाँ। मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और इस शॉर्टेस्ट Trick से आपको सारे countries बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। Thank you for watching.